हेलो दोस्तों, मैं अंकित सिंह स्वागत करता हूं आपका Pragati Coaching Centre Almora में। दोस्तों आज मैं फिर से आपके लिए लेके आया हूं उत्तराखंड के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। जो आज का पहला प्रश्न है वो है, गैंती का खकोटी उत्सव कहाँ मनाया जाता है? ऑप्शन आपका पौड़ी, उत्तरकाशी, अल्मोड़ा और रुद्रप्रयाग। तो दोस्तों जो गैंती का खकोटी उत्सव मनाया जाता है, गैंती का खकोटी उत्सव पौड़ी जनपद में मनाया जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए पौड़ी जनपद। और ये कब से कब तक मनाया जाता है? वसंत बसंत पंचमी से आपका वैसाखी तक। कब तक? बसंत पंचमी से वैसाखी तक जो है आपका ये उत्सव मनाया जाता है, गैंती का खकोटी उत्सव पौड़ी जनपद में। और ये जो आपका गैंती का खकोटी उत्सव है ये किससे संबंधित है? आपका पांडवों से ये संबंधित है। आज का अगला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न, कौन सी परियोजना पूर्वी धौलीगंगा पर स्थित है? ऑप्शन है आपका बोकांग बालिंग, चुंगरखाल, उर्थिग सोबला या उपयुक्त सभी। तो दोस्तों जो आपका बोकांग बालिंग है ये पूर्वी धौलीगंगा पर तो है, चुंगरखाल भी है, उर्थिग सोबला भी है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी जो है आपका पूर्वी धौलीगंगा पर आपका ये परियोजनाएं स्थित हैं। और जो पूरी पूर्वी धौलीगंगा है दोस्तों किसकी सहायक नदी है आपकी? ये काली नदी की जो है आपका ये सहायक नदी हो जाएगी। और ये आपका खेला नामक स्थान पे, कौन से खेला नामक स्थान पे जो है आपका पूर्वी धौलीगंगा का संगम किससे हो जाता है? काली नदी से हो जाता है। और जो आपका बोकांग बालिंग, चुंगरखाल, उर्थिक सोबला, ये सभी जो परियोजनाएं हैं ये आपका पूर्वी धौलीगंगा पर स्थित हैं दोस्तों। आज का अगला प्रश्न है, तीसरा प्रश्न, कौन सा आभूषण बाजू में पहना जाता है? ऑप्शन है आपका पौंछी, चूड़ी, ठग या गोखले। तो दोस्तों जो आपका पौंछी है ये आपका कलाई पे पहनी जाती है, चूड़ी भी कलाई पे पहनी जाती है और ठग भी जो है आपका कलाई पे पहनी जाती है। तो अब बचा कौन? गोखले। तो जो गोखले हैं दोस्तों, ये जो गोखले आभूषण है कहाँ पर? बाजू में पहना जाता है। और जो गोखले है इसी को ही हम बाजूबंद भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बाजूबंद भी जो है आपका किसको कहा जाता है? गोखले को कहा जाता है। ये आपका एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो गोखले है इसको अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसको बाजूबंद के नाम से भी जाना जाता है। और जो गोखले है इसको शरीर के आपके किस अंग पे पहना जाता है, ये क्वेश्चन बन सकता है। तो ये आपके जो ये आपका गोखला गोखले आभूषण है बाजू पर पहना जाता है दोस्तों। आज का अगला प्रश्न है, चौथा प्रश्न, सप्तेश्वर परियोजना किस जिले में है? ऑप्शन है आपका पिथौरागढ़, चंपावत, नैनीताल और चमोली। तो दोस्तों जो आपका सप्तेश्वर परियोजना है ये किस जनपद में है आपका? चंपावत जनपद पे हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, चंपावत जनपद पर जो है आपका सप्तेश्वर परियोजना है। और जो ये सप्तेश्वर परियोजना है किस नदी पर है, अगर क्वेश्चन आता है तो ये किस नदी पर हो जाएगा आपका? शारदा नदी पर जो है आपका ये परियोजना हो जाएगी। कौन सी? सप्तेश्वर परियोजना जो है आपका शारदा नदी पर स्थित है। और किस जनपद में है? चंपा चंपावत जनपद में जो है आपका ये स्थित है। अगला प्रश्न है, प्रेतात्मा के रूप में पूजित खड़गा भूत किस जनजाति से किस जनजाति में प्रचलित है? ऑप्शन है आपका बोक्सा, थारू, जौनसारी और राजी। तो दोस्तों जो खड़गा भूत है ये पहले तो ये किस रूप में पूजा जाता है? ये प्रेत आत्मा के रूप में पूजा जाता है। पहला क्वेश्चन ये बन जाता है, जो खड़गा भूत है ये किस आपके किस रूप में पूजा जाता है? तो ये प्रेत आत्मा के रूप में पूजा जाता है। और अब क्वेश्चन है इसमें, जो प्रेतात्मा के रूप में पूजित खड़गा भूत किस जनजाति से प्रचलित है? तो ये किस जनजाति से किस जनजाति से आपका प्रचलित हो जाएगा? ये आपका थारू जनजाति से। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, थारू जनजाति। क्वेश्चन बनेगा, जो आपका थारू जनजाति का जो खड़गा भूत है किस रूप में पूजा जाता है? देवता के रूप में या अन्य किसी और रूप में या प्रेतात्मा के रूप में? तो ये आपका प्रेतात्मा के रूप में पूजा जाता है। और जो आपका नगरियाई देवी है उसकी जो पूजा करता है कौन करता है आपका? थारू जनजाति। कौन सी? नगर याई, सॉरी नगर याई जो आपका देवी है इसकी जो पूजा कौन करता है क्वेश्चन बनता है। तो इसकी जो पूजा करता है कौन करता है आपका? थारू जनजाति के द्वारा आपका नगरियाई देवी की भी पूजा की जाती है। और जो खड़गा भूत है दोस्तों यह आपका थारू जनजाति का इष्ट देव भी माना जाता है दोस्तों। अगला प्रश्न है आज का छठा प्रश्न, घाटरलिया बालचा लमलंग दर्रे किसे जोड़ते हैं? ऑप्शन आपका उत्तरकाशी तिब्बत, चमोली तिब्बत, पिथौरागढ़ तिब्बत या चमोली पिथौरागढ़। तो दोस्तों जो आपका घाटरलिया है, बालचा हो गया, लमलंग हो गया, किंगरी विंगरी, अन्य अनेक जो दर्रे हैं ये किस किस को जोड़ते हैं आपके? चमोली और तिब्बत को जोड़ते हैं ये दर्रे। और जो आपका यहाँ पर अभी तो तीन दे रखे हैं, कभी कभी दे देगा घाटरलिया दर्रा किस किस को जोड़ता है, या बालचा या लमलंग और भी अन्य जैसे किंगरी विंगरी हो गया, ये जो आपके दर्रे हैं किस किस को जोड़ते हैं? ये आपका तिब्बत और किसको जोड़ते हैं? चमोली को जोड़ते हैं। चमोली तिब्बत बोलो या तिब्बत चमोली बोलो दोस्तों।
आज का अगला प्रश्न है, सातवां प्रश्न, कठपुड़िया या कटपतिया देवी का मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपका अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग या नैनीताल। तो दोस्तों जो आपका कठपुड़िया है या इसको अन्य किस नाम से जाना जाता है? कटपतिया देवी के नाम से भी जाना जाता है। ये किस जनपद में स्थित है? तो ये आपका पिथौरागढ़ जनपद पे स्थित है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी पिथौरागढ़ जनपद। अगला प्रश्न है करंट का है दोस्तों, केदार केदारनाथ रोपवे परियोजना का शिलान्यास कब हुआ? ऑप्शन आपका सितंबर 2022, अक्टूबर 2022, नवंबर 2022, दिसंबर 2022। तो दोस्तों जो केदारनाथ रोपवे परियोजना है इसका शिलान्यास कब हुआ आपका? अक्टूबर 2022 में हुआ। ये जो आपका करंट है पिछले साल का, ये आपका इंपोर्टेंट बन जाता है क्योंकि अभी एग्जाम में जो है ज़्यादातर करंट पूछा जा रहा है दोस्तों। आज का अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में नई शिक्षा नीति कब लागू हुई? ऑप्शन आपका 1 अप्रैल 2022, 6 जून 2022, 12 जुलाई 2022 या 1 नवंबर 2022। तो दोस्तों जो उत्तराखंड में नई शिक्षा नीति लागू की गई कब की गई आपका? 12 जुलाई 2022। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी 12 जुलाई 2022 को दोस्तों। आज का अगला प्रश्न है, कुमाऊं की सांस्कृतिक राजधानी कहा जाता है? ऑप्शन आपका चंपावत, अल्मोड़ा, नैनीताल या अस्कोट को। तो दोस्तों जो कुमाऊं का सांस्कृतिक राजधानी है, सांस्कृतिक राजधानी किसे कहा जाता है आपका? अल्मोड़ा को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अल्मोड़ा, ऑप्शन बी अल्मोड़ा। और जो अल्मोड़ा है इसको और किस अन्य किस किस नाम से जाना जाता है? इसको एक आलमगीर, आलम आलमगीर नाम से भी इसको जाना जाता है। आलमगीरपुर बोलो या आलमगीर बोलो, आलमनगर, सॉरी आलमनगर लिखते हैं, आलमनगर, आलम नगर के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो आलमनगर इसको किस नाम से जाना जाता है? जो है आपका मुगल प्रभाव के कारण जो है आपका अल्मोड़ा को आलमनगर के नाम से भी जाना जाता है। और अल्मोड़ा को जो है आपका राजाओं की घाटी भी कहा जाता है, क्योंकि जो चंद राजवंश था तो उसका जो आपकी पहली राजधानी थी वो आपका चंपावत थी। उसके बाद जो है आपका चंदू की जो राजधानी बाद में जो बनी किसको बनाया गया आपका? अल्मोड़ा को बनाया गया। बाद में जो है आपका यहाँ पर प्रद्युमन शाह जो आपका पंवार शासक था उसने भी यहाँ पर शासन किया। उसके बाद यहाँ पर कौन आए? गोरखे आए। तो गोरखाओं द्वारा भी जो है आपका अल्मोड़ा में शासन किया गया। उसके बाद जो है आपका यहाँ पर अंग्रेज अंग्रेजों का अधिकार हो गया। तो जो है आपका पहला जो गवर्नर था ई गार्डनर जो है आपका कहाँ पर नैनीताल में रहा, पर अल्मोड़ा में भी उसने राज किया। तो जो है आपको और बहुत राजाओं के द्वारा अल्मोड़ा में राज किया गया। और अल्मोड़ा अल्मोड़ा एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर टाइम टाइम पे जो है आपका समय समय पे आपका सांस्कृतिक जो है आपका कार्यक्रम किए जाते हैं। इसलिए जो आपका अल्मोड़ा है, अल्मोड़ा को आपका क्या कहा जाता है, सांस्कृतिक राजधानी भी कहा जाता है। किसका? कुमाऊं का। दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में यहीं पर समाप्त करता हूं। धन्यवाद।